लामता थाना के अंतरगत ग्राम पंचाइद भूनवा के ग्राम दोनी में छतिग्रत मकान की दिवार गिने से 16 वश्य बालक की मौके पर ही मौत हो गई लामता पूलिस ने बालक मौनिश पिता सूरेश सोनेकर 16 वश्य लास बरामत की और पोश मानम करबाकर 100 अरिजन को सौब दिया गया है बताया जा रहा है कि अपना पुराना मकान तोड़ रहा है जिसका आधा मकान तोड़ दिया गया था किन्तु कुछ दिन पूरो बारिश होने के कारण पूरा मकान तूट नहीं पाया और बारिश से मकान छतिग्रत हो गया था मकान के दिवार में दारार आ गई थी 28 माज को 12 बजे सुरेश शोनेकर का बेटा मनिस जिस दिवार में दारार आई हुई थी उस दिवार में भटेका लगा रहा था तभी अच्छानक छतिग्रत दिवार गिरने से मनिश दिवार के नीचे दब गया और मनिश के उपर दिवार गिरते ही देख परिवार और मोहले के लोग दोड़े और दिवार का मलवा हटा कर मनिश को निकाला गया जब तक मनिश की मौत हो चुगी थी इस घटना की सुचना मिलते ही लामता धाना परभारी पीएस डामोर मौके पर पहुंचे और मौतक बालक मनिश की लास परामत कीर पंचेना मा कारवाई के पश्चात लास पोश्ट माणम करवा कर शोपर जनों को सोब दिया है आगे मरग कायम को जाच की जारी है ग्राम दोनी में सुरेश सोनेकर का जो कच्छा मकान है जो मकान निर्मान के लिए मकान तोर रहे थे उसकी एक दिवाल आदित तुटी हुई थी जो आज गिरने के कारण उसका लड़का मनिश पिता सुरेश के डबने के कारण उसको सीर में गंबी सोटाई थी जिसके कान उसकी मौके पर ही मरती हो गए